अच्छा, आज हम देख रहे हैं H T M L के अंदर कि हम अपनी website का स्ट्रक्चर किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, मतलब हमारी website का जब हम स्ट्रक्चर बनाते हैं, ठीक है, सबसे पहला काम क्या होता है, हम हम अपनी website के अंदर स्ट्रक्चर बनाते हैं सबसे पहले website का। ठीक है, उसके बाद उस website का जितना भी कंटेंट होता है वो उसके अंदर पुट करते हैं। ठीक है, तो आज देखते हैं कि बेसिक स्ट्रक्चर, ठीक है, जो अक्सर फॉलो किया जाता है, ठीक है, कॉमन स्ट्रक्चर आप कह सकते हो, वो हम यहाँ पे बनाना सीखेंगे। ठीक है, इसको करने से पहले मैं आपको उस स्ट्रक्चर का लेआउट किस तरह से हम डिज़ाइन करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ मैं पेंट में आ जाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको इसका पूरा स्ट्रक्चर डिज़ाइन करके दिखाता हूँ। ठीक है, सबसे पहले मैं यहाँ पे एक बॉक्स ले लेता हूँ और स्ट्रक्चर का सबसे मेन पार्ट, ठीक है, आपकी website का सबसे मेन पार्ट होगा आपका पहला डिव, पहला कंटेनर। सही है, क्योंकि ये आपका कंटेनर है, इसी के अंदर आपका सारा स्ट्रक्चर बनेगा। सही है, जिस तरह एक बॉक्स होता है ना, उसके अंदर हमने सारा स्ट्रक्चर क्रिएट करना है। सही है, अब ये तो हो जाएगा आपका डिव। ये जो मैंने एक ब्लैक कलर का बॉक्स बनाया है, ठीक है, ये क्या है, डिव है, कंटेनर है। ठीक है, लेकिन हम इसको नाम देंगे रैपर का। ठीक है, रैपर मतलब जिस तरह हम फॉर एग्जांपल एक रैपर के अंदर दो तीन टॉफीज को हम क्या कर लेते हैं, रैप कर लेते हैं ना। ठीक है, सेम उसी तरह हमने क्या करना है, ये एक रैपर नाम का कंटेनर बनाएंगे और इसके अंदर सारा हमारा स्ट्रक्चर बनेगा। ठीक है, अब स्ट्रक्चर में हमने मेन कंटेनर बना लिया। अब इसके बाद सबसे पहला कौन सी चीज यूज होती है, सबसे पहले आ जाता है हमारे पास हेडर। ठीक है, फॉर एग्जांपल ये जो पोर्शन है आपके पास, सबसे पहले क्या आ जाएगा, हेडर का। ठीक है, अब इस हेडर के पोर्शन में फॉर एग्जांपल हमारा लोगो आ जाता है। ठीक है, लेफ्ट साइड पे हम लोगो दे सकते हैं और राइट साइड पे हम क्या दे सकते हैं, अपनी website का नाम दे सकते हैं, या जिस तरह भी हम सेटिंग करें, ठीक है, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन ये पोर्शन हमारे पास किसके थ्रू आ जाता है, हेडर। ठीक है, इसको हम हेडर कहते हैं। तो यहाँ पे हम एक टैग यूज करते हैं इसके लिए, ठीक है, जिसका नाम होता है आपके पास हेडर। सही है, मतलब ये पोर्शन हम किसके टैग के थ्रू लेकर आएंगे, हेडर के टैग के थ्रू। ठीक है, फिर इसके बाद यहाँ पे हम आते हैं एक और फॉर एग्जाम्पल इसी के नीचे हेडर के नीचे आपके पास होती है नेविगेशन बार। ठीक है, नेविगेशन बार क्या होती है, फॉर एग्जांपल इसका कलर पहले सेट करते हैं। ठीक है, अब ये नेविगेशन बार क्या होती है, फॉर एग्जांपल जिसमें आपने देखा होगा आपके पास home, about us, contact us, इस तरह के जो बटन्स आते हैं जिस पे आप क्लिक करते हो तो आप website के किसी दूसरे पेज पे चले जाते हो। ठीक है, इसी website के अंदर रहते हुए। ठीक है, तो ये हम बनाएंगे, हमारे पास एक टैग यूज होता है जिसका नाम है नेव। ठीक है, ये नेव के टैग के थ्रू हम इसको बनाएंगे। सही है, फिर इसके बाद अगला स्टेप हमारे पास आता है, यहाँ पे मैं दोबारा आपको, ठीक है, यहाँ पे एक और हमारे पास आता है एक पोर्शन जिसको हम कहते हैं स्लाइडर, इमेज स्लाइडर। आपने देखा होगा website में आपके पास जो होम पेज होता है, ठीक है, अभी हम होम पेज डिजाइन कर रहे हैं, सही है ना, होम पेज डिजाइन कर रहे हैं तो उसके हवाले से हम सारी बात करेंगे। तो यहाँ पे आ जाता है आपका इमेज स्लाइडर, जिसके अंदर आपने देखा होगा कि इमेजेस आपकी मूव होती जाती है, सही है। तो वो भी स्लाइडर हम इस पोर्शन में बनाएंगे, ठीक है। इसके लिए हमारे पास कोई टैग तो गिवन नहीं है H T M L के अंदर, ठीक है, लेकिन हम इसको डिव के थ्रू बना सकते हैं, ठीक है, क्योंकि डिव क्या है वो भी आपके पास एक बॉक्स है, तो ये हम बनाएंगे डिव के थ्रू, सही है। और देखो ये जो ब्लैक कलर का आपके पास स्ट्रक्चर है ये भी डिव कहलाता है, ठीक है, मतलब ये भी हम बनाएंगे डिव के थ्रू और इसको नाम दे देंगे हम रैपर का, मतलब क्लास का नाम दे देंगे हम रैपर का, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे हम फॉर एग्जाम्पल आते हैं और अब यहाँ पे हम यूज कर लेते हैं। इसके बाद हमारे पास एक सेक्शन होता है जिसका नाम होता है हमारे पास, यहाँ पे आप इसको कह सकते हो मेन कंटेंट का सेक्शन, ठीक है। देखो ये आपके पास क्या आ गया, मेन कंटेंट का सेक्शन। फॉर एग्जांपल इसका साइज मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, वैसे इतना छोटा होता नहीं है क्योंकि अभी मैंने ये जो डिव है, जो मेरे पास कंटेनर रैपर का जो डिव है उसका मैंने वो डिव छोटा बनाया जस्ट समझाने के लिए, ठीक है। अच्छा, फिर इसके साथ ही आपने नोट किया होगा कि हमारे पास एक और बार होती है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं साइड बार, सही है, जिसमें हमारे अक्सर आपने देखा होगा एडवर्टाइजमेंट चल रहे होते हैं, ठीक है, न्यूज चल रही होती हैं, सही है, जिसमें हम मार्की का टैग भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, हम इसमें भी यूज करके देखेंगे, सही है। अच्छा, फिर ये वाला जो आपके पास पोर्शन है ऑरेंज कलर में, ये आप कह, कह सकते हो इसको मेन कंटेंट, ठीक है, और ये हम बनाएंगे, हमारे पास एक टैग यूज होता है इसके लिए सेक्शन, ठीक है, हमारे पास एक टैग है सेक्शन का, उसके थ्रू हम ये बना सकते हैं, ठीक है। फिर साइड बार, अब देखो साइड बार हमने कहाँ पे रखी है, राइट साइड पे रखी है, ठीक है, आप इसको लेफ्ट साइड पे भी रख सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, क्योंकि लेआउट जो है वो बहुत तरीके का बनता है, हम यहाँ पे सिर्फ एक तरीका भी देख रहे हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल ये वाला जो पोर्शन है साइड बार का, ये हम हमारे पास एक टैग गिवन है H T M L के अंदर जिसको हम कहते हैं असाइड, ठीक है। असाइड के टैग के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे साइड बार बना सकते हैं, ठीक है। अच्छा, फिर इसके बाद सबसे लास्ट हमारे पास पोर्शन होता है फुटर, ठीक है, जिस तरह हेडर है सबसे टॉप पे, उसी तरह आपके पास नीचे आ जाता है सबसे एंड पे फुटर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फुटर का आपको इस तरह से डिजाइन बना के दिखाता हूँ, ठीक है। ये आप पोर्शन आपके पास क्या आ गया, फुटर, ठीक है। अच्छा, आप एक चीज नोट करो, ये जो सारी चीजें हैं, ठीक है, ये एक ब्लैक डिफ के अंदर, रैपर के अंदर बंद है, इससे बाहर नहीं जाएंगी, सही है। तो ये हम जो फुटर बनाएंगे इसके लिए भी हमारे पास H T M L ने हमें एक टैग दिया है जिसको हम कहते हैं footer, ठीक है। अच्छा, ये सारे टैग जो मैंने अभी आपको बताया है, ये सारे टैग क्या है, पेयर टैग है, कंटेनर टैग है, मतलब जिनके ओपनिंग और क्लोजिंग टैग्स होते हैं, ठीक है। अच्छा अच्छा अब देखो यहाँ पे ये जो हमने बनाया है अपना पूरा स्ट्रक्चर, ठीक है। अब यहाँ पे हमने H T M L के जो कुछ टैग्स इन्होंने हमें दिए हुए ना, जिस तरह header, nav, section, aside, footer, ठीक है, हम उनके टैग के थ्रू बनाएंगे। लेकिन आप ये सारे बॉक्सेस, सारा पोर्शन, कंप्लीट website आप सिर्फ डिव के थ्रू भी बना सकते हो, क्योंकि ये क्या है, ये सारे बॉक्सेस हैं, लेकिन हेडर है तो अगर डेवलपर कोई कोड कर रहा है वो समझ जाएगा कि भाई हेडर का टैग हम किस लिए यूज करते हैं, सिर्फ हेड सेक्शन के लिए बस, ठीक है, मतलब हमारी website का हेड सेक्शन के लिए। फिर नेव हम यूज करते हैं सिर्फ नेविगेशन बार के लिए, सही है। मतलब यहाँ पे हम ऐसा नहीं करेंगे कि नेविगेशन बार को मैं फुटर की जगह पे यूज कर रहा हूँ, क्योंकि जो कोड फिर आपका देखेगा ना वो समझ जाएगा कि भाई प्रोफेशनली काम नहीं हुआ होगा। वरना अक्सर मैंने वेबसाइट्स में देखा है कि ना हेडर यूज किया हुआ होता है, ना नेव, ना सेक्शन, ना असाइड, ना फुटर, उन सब की जगह सिर्फ डिव यूज किया होता है। आप ऐसे भी कर सकते हो क्योंकि डिव इन सब का काम भी कर सकता है। लेकिन अगर आप ये टैग्स यूज करोगे H T M L के जो स्ट्रक्चर के टैग्स हैं, ठीक है, इनसे आपको पता चल जाएगा कि भाई हाँ आपने अपनी कोडिंग के अंदर यहाँ पे हेडर बनाया हुआ है, यहाँ पे नेविगेशन बार, तो ये आपको सारी चीजें पता करेगी, ठीक है। अब देखो ये जो हमने स्ट्रक्चर बनाया ना, सेम यही स्ट्रक्चर अब हम अपने वेब पेज के थ्रू इसको बनाते हैं H T M L के थ्रू, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ड्रीम वीवर पे स्विच हो जाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने आपको बताया कि इस तरह से हम एक मेन डिव बनाएंगे, ठीक है। और इस डिव को मैं क्लास दे देता हूँ और इसका नाम मैं रख देता हूँ रैपर, सही है। फिर इस डिव के अंदर सबसे पहले ही चीज क्या होगी, हेडर का टैग, सही है, हेडर का सेक्शन आएगा, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे मैंने बताया था अगला होगा नेव, ठीक है। देखो ये अलग से हमें टैग इन्होंने प्रोवाइड किए हुए हैं, ठीक है। फिर इसके बाद मैं एक डिव बना रहा हूँ, सही है, और ये डिव किसके लिए होगा, स्लाइडर के लिए, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि स्लाइडर का हमारे पास कोई अलग से टैग नहीं है H T M L के अंदर, लेकिन हम डिव को क्लास दे रहे हैं स्लाइडर की, ठीक है, तो वो एज अ स्लाइडर हम उससे काम करवाएंगे, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे आ जाता है सेक्शन, ठीक है। सेक्शन मैंने आपको कौन सा पार्ट बताया था यहाँ पे, ये जो ऑरेंज कलर का पार्ट है, ठीक है, मतलब मेन कंटेंट जिसमें हम रखेंगे, सही है। फिर इसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं, इसके बाद आता है साइड बार के लिए हम यूज करेंगे असाइड, और इसके बाद सबसे एंड में क्या आ जाएगा, फूटर, ठीक है। ये हमने यहाँ पे सारे इनके टैग्स दे दिए, लेकिन अभी हमने इसको स्टाइलिंग नहीं की, सही है, मतलब C S S मैंने अप्लाई नहीं की, तो ये कुछ भी रिजल्ट डिस्प्ले नहीं करेगा। अगर मैं यहाँ पे इसको सेव करूँ, ठीक है, तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे एक डेस्कटॉप पे एक न्यू फोल्डर बना लेते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि प्रोफेशनल तरीका क्या है कि जब भी आप एक website क्रिएट करते हो आपने उसका सारा कंटेंट एक फोल्डर के अंदर रखना होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक न्यू फोल्डर ले लेता हूँ, एक न्यू फोल्डर हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। इसका मैं नाम रख लेता हूँ फॉर एग्जांपल website स्ट्रक्चर, सही है, ठीक है। और इसी के अंदर इसी के अंदर मैं अपनी ये वाली फाइल सेव कर लेता हूँ और इसका नाम फॉर एग्जांपल हम रख लेते हैं होम, सही है, होम पेज, ठीक है। यहाँ पे आता हूँ और इसको यहाँ पे मैं सेव कर लेता हूँ, ठीक है। फोल्डर मैंने और उसके अंदर ही मैंने home dot H T M L के नाम से फाइल सेव कर ली, सही है। अब आ जाते हैं सी एस एस फाइल, ठीक है, क्योंकि आप सारा काम हम प्रोफेशनल तरीके से कर रहे हैं, मतलब हम इंटरनल या inline H T M L use नहीं करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, एक सी एस एस की फाइल हम बनाते हैं, ठीक है। न्यू में जाता हूँ और यहाँ पे सी एस एस की फाइल ले लेता हूँ, क्रिएट करता हूँ और ये हमारी सी एस एस की फाइल आ गई, ठीक है। तो इसको भी मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ अपने उसी फोल्डर के अंदर, ठीक है। और इसका नाम फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे रख लेता हूँ style, ठीक है, क्योंकि एक्सटेंशन लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमने उठाई सी एस एस फाइल है तो वो उसे सी एस एस में ही सेव कर देगा, सही है। ये हमारे पास सी एस एस की फाइल सेव हो गई। अच्छा, अब सबसे पहले हमें क्या करना है, इस सी एस एस फाइल को एच टी एम एल के अंदर लिंक करवाना है। लिंक हम किस तरह से करवाते हैं, हेड का जो क्लोजिंग टैग है उसमें हम यूज करते हैं लिंक का टैग, ठीक है, जो कि सिंगल टैग है, और इसके अंदर सबसे पहला आ जाता है हाइपर रेफरेंस, जिसमें हम अपने सी एस एस की फाइल का लिंक देंगे, ठीक है। यहाँ पे आया, ब्राउज किया मैंने और ये style dot C S S पे क्लिक किया और ओके, ठीक है। फिर इसके बाद हम यूज करते हैं आर ई एल रिलेशन, उसको बताना है कि किस टाइप का है, स्टाइल शीट टाइप का है, ठीक है। फिर हम यूज करते हैं टाइप एक होता है, मतलब टेक्स्ट बताते हैं कि टेक्स्ट कैसा है हमारी उस फाइल में, तो हम कहते हैं text slash C S S, सही है। तो अब मैं यहाँ पे इसको सेव करूंगा तो ये मेरे पास अब फाइल लिंक हो गई। तो अब जो भी मैं कोड यहाँ पे करूंगा सी एस एस का, वो मेरे पास एच टी एम एल के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कौन सी क्लास बनाई थी, रैपर, तो मैं यहाँ पे रैपर क्लास को कॉल करवाता हूँ डॉट रैपर, ठीक है। और यहाँ पे आके सबसे पहले हम इसको बॉर्डर दे देते हैं, ठीक है, border for example five P X, और इसको मैं कलर दे देता हूँ ब्लैक, और style में इसको देता हूँ रिच, ठीक है। फिर इसके बाद हाइट में इसको रखता हूँ ऑटो, ठीक है। हाइट में ऑटो क्यों रख रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि जब हम इस रैपर के अंदर कंटेंट को फिल करेंगे, हेडर, नेविगेशन बार, सारी चीजें, तो उसकी हाइट ऑटोमेटिकली बढ़ती जाएगी, सही है। फिर यहाँ पे विड्थ, अब विड्थ हमें खुद से सेट करनी है। विड्थ सपोज करो कि मैं इसको देता हूँ ट्वेल्व हंड्रेड पी एक्स, ठीक है। अब देखना ये twelve hundred P X result किस तरह से मिलेगा हमें, सही है। अब यहाँ पे आता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं सेव करता हूँ इसको, और अभी यहाँ पे जाके मैं आपकी फाइल रन करके दिखाता हूँ, ठीक है। हमारा यही फोल्डर है website स्ट्रक्चर, इसके अंदर हमारे पास फाइल है home dot H T M L के नाम से, ठीक है, अभी देखो हमारे पास सिर्फ विड्थ आ रही है क्योंकि हाइट हमने इसकी ऑटो रखी है। इसके अंदर अभी जब हम चीजें देंगे हेडर फुटर वगैरह ये सारी चीजें, तो वो ऑटोमेटिकली उसकी हाइट इंक्रीज होती जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे आते हैं। अब मैं यहाँ पे यूज करता हूँ हेडर। ठीक है, देखो हेडर सिर्फ टैग था, सही है, तो मैंने उससे पहले डॉट नहीं लगाया, मैं अब टाइप सिलेक्टर यूज कर रहा हूँ। ठीक है, डायरेक्ट उसको नाम से कॉल कर रहा हूँ। ठीक है, फिर इसके बाद सबसे पहले मैं इसको बॉर्डर दे देता हूँ, for example five P X red और यहाँ पे इसको रिच। ठीक है, फिर यहाँ पे इसकी हाइट सेट कर देता हूँ। ठीक है, अब इसकी हाइट हमने ऑटो नहीं रखनी, इसकी हाइट हमें खुद सेट करनी है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे दे देता हूँ टू फिफ्टी पी एक्स और विड्थ मैं यहाँ पे इसको देता हूँ इनहेरिट। अब देखो इनहेरिट का क्या मतलब है, मैंने जो विड्थ को वैल्यू दी इनहेरिट, इसका मतलब कि ये है आपके पास हेडर इस वक्त है चाइल्ड, ठीक है, और इसका पेरेंट कौन है, ये रैपर। ठीक है, मतलब यहाँ पे अगर आप आओ देखो यहाँ पे ये हेडर क्या है, चाइल्ड है, बल्कि ये सारे चाइल्ड है। ये देखो ये फूटर से लेके आपके पास हेडर तक ये सारे चाइल्ड हैं किसके, इस डिव के, सही है। तो यहाँ पे इनहेरिट क्या करता है कि यहाँ पे इनहेरिट का काम ये है कि जो भी विड्थ पेरेंट की होगी ना वो अपने पास यहाँ पे सेव कर लेगा, सही है। अगर यहाँ पे मैंने बारह सौ दी है तो यहाँ पे भी इनहेरिट करने के बाद क्या हो जाएगी, विड्थ बारह सौ हो जाएगी। आप खुद भी लिख सकते हो, अगर कंफ्यूज हो तो आप यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड पी एक्स खुद भी लिख सकते हो, लेकिन इनहेरिट का कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर हो जाएगा आपका। ठीक है, फिर यहाँ पे मैं आता हूँ। अब दूसरी चीज हमने क्या दी थी, नेविगेशन बार। ठीक है, तो उसके लिए हमने टैग यूज किया था नेव, सही है। तो यहाँ पे मैं इसी तरह इस इसका कंटेंट कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि ये तीनों चीजें अब चलेंगी हमारे पास। ठीक है, यहाँ पे मैं इसका कलर फॉर एग्जांपल दे देता हूँ ब्लू, सही है। और अब इसकी हाइट हमने रखनी है, फॉर एग्जांपल हम इसको रखते हैं फिफ्टी फाइव पी एक्स, सही है, क्योंकि नेविगेशन बार की हाइट कम होती है, विड्थ तो उतनी होगी जितनी आपकी हेडर की है, ठीक है, लेकिन हाइट उसकी थोड़ी इतनी होती है। ठीक है, यहाँ पे मैं सेव करता हूँ और आपको रिजल्ट अभी दिखाता हूँ। ठीक है, यहाँ पे आके रिफ्रेश करता हूँ तो ये देखो, देख रहे हो, अब ये रेड कलर का क्या है आपके पास, हेडर है, और ब्लू कलर के आपके पास क्या है, नेविगेशन बार है। ठीक है, फिर यहाँ पे आते हैं, फिर हमने एक यूज किया था स्लाइडर, डिव स्लाइडर के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे हमने उसकी क्लास का क्या नाम दिया था, स्लाइडर। ठीक है, और यहाँ पे आके इसी तरह अब मैं इसको भी सेट कर लेता हूँ। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इसको अब हम कलर दे देते हैं ऑरेंज। ठीक है, और यहाँ पे इसकी हाइट मैं रखता हूँ थ्री हंड्रेड, सही है, और विड्थ इनहेरिट ही होगी, सही है। तो मैं यहाँ पे इसको सेव करता हूँ और आपको यहाँ पे आके रिफ्रेश करता हूँ तो ये देखो अब नीचे ये ऑरेंज बॉक्स किसका आ गया, स्लाइडर का आ गया। ठीक है, फिर स्लाइडर के बाद हम यहाँ पे यूज करेंगे सेक्शन, ठीक है, जो हमने एक सेक्शन बनाया था, सेक्शन का टैग, यहाँ पे आके मैं ये हटा देता हूँ स्लाइडर का नाम और इसकी जगह क्या दे दूंगा, सेक्शन, सही है। और इसका कलर फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे रख लेते हैं पर्पल, सही है। देखो मैं कलर यहाँ पे इसलिए दे रहा हूँ ताकि आपको स्पेसिफाई हो, मतलब कि कौन सा हेडर है कौन सा सेक्शन है, इसलिए, वरना आप सबका कलर सेम रखोगे, सही है, क्योंकि रंग बिरंगी website तो हम नहीं बनाएंगे ना स्ट्रक्चर, ठीक है। आप कलर उन सबका क्या रखोगे, सेम रखोगे, ठीक है। फिर यहाँ पे सेक्शन की हाइट फॉर एग्जांपल हम इसको देते हैं सिक्स हंड्रेड। अब देखो विड्थ, क्योंकि यहाँ पे देखो मैंने जो आपको स्ट्रक्चर बनवाया था, यहाँ पे अब देखो ये जो सेक्शन है और असाइड है ये एक ही रो में है, तो इसको इसकी विड्थ हमने यहाँ पे स्लाइडर के जितनी नहीं रखनी, क्योंकि यहाँ पे अब हमने कम करनी है इसकी विड्थ। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, मैं इसको इनहेरिट हटाता हूँ और फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे इसको देता हूँ एट हंड्रेड पी एक्स, ठीक है। यहाँ पे आता हूँ, इसको सेव करता हूँ और यहाँ पे आके आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखो, देख रहे हो, अब ये पर्पल क्या है आपके पास, सेक्शन का पोर्शन है, सही है। और अब राइट साइड पे हम क्या देंगे, साइड बार असाइड के असाइड के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं हम, ठीक है, मैं इसी पोर्शन को यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे अब हम यूज करेंगे असाइड, ठीक है, असाइड, और इसका बॉर्डर, इसका कलर हम जस्ट चेंज कर लेते हैं। इसका कलर फॉर एग्जांपल हम रख लेते हैं पिंक, ठीक है। और यहाँ पे हम इसको हाइट सिक्स हंड्रेड ही रहेगी, क्यों? क्योंकि सेक्शन और असाइड की हाइट हमने सेम रखनी है, सही है। और यहाँ पे विड्थ इसको मैं कम कर दूंगा, विड्थ फॉर एग्जांपल मैं देता हूँ इसको थ्री फिफ्टी, इसको सेव करता हूँ और यहाँ पे जाके अब हम रिजल्ट देखते हैं अपना। अच्छा देखो अभी आपके पास ये नीचे आएगा, देख रहे हो आपके पास ये जो असाइड है ये किसके नीचे आ रही है, ये आपके पास सेक्शन के नीचे आ रही है। हमें क्या करना है, हमें सेक्शन के इस साइड पे चाहिए, मतलब सेक्शन के साथ लगी हुई चाहिए। तो हम कुछ प्रॉपर्टी यूज करेंगे, ठीक है। देखो हम यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टी यूज करेंगे सेक्शन के अंदर। एक प्रॉपर्टी हमारे पास कहलाती है फ्लोट, ठीक है। इसके अंदर हम इसको कर देंगे लेफ्ट, कि सेक्शन हमारे पास लेफ्ट साइड पे फिक्स हो जाए, सही है। फिर सेम यही प्रॉपर्टी मैं यूज करूंगा असाइड के अंदर, ठीक है। असाइड के अंदर क्यों यूज कर रहा हूं कि जो हमारी साइड बार है वो सेक्शन के साथ लेफ्ट साइड से फिक्स हो जाए, सही है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे इसको भी फ्लोट लेफ्ट दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आके अब मैं इसको सेव करता हूँ और आपको रिजल्ट दिखाता हूँ। ये देखो आ गया, लेफ्ट साइड पे आपके पास क्या हो गया, ये फिक्स हो गया, सही है। मतलब ये जो पर्पल कलर है ये आपके पास क्या है, सेक्शन, और ये राइट साइड पे क्या है आपके पास, असाइड, साइड बार। अच्छा लेकिन एक चीज देखो गड़बड़ हुई है यहाँ पे, आप ये ब्लैक देखो, सही है। ये हमारा क्या है, रैपर है, ठीक है। लेकिन ये रैपर हमारे सेक्शन और साइड बार को कवर नहीं कर रहा, सही है। हमने क्या करना है, इसको, ये जो ब्लैक कलर का हमारा रैपर है, ठीक है, इसको हमने सेक्शन और असाइड के ऊपर भी लेकर आना है ताकि ये हमारे पास पूरा कवर हो। तो हम रैपर की क्लास में आते हैं, ये जो हमने यहाँ पे रैपर दिया है, ठीक है, इसके अंदर मैं एक प्रॉपर्टी यूज करता हूँ जिसका नाम है ओवरफ्लो, और इसको मैं कर दूंगा हिडन। मतलब अभी देखो यहाँ पे क्या काम हो रहा है, मतलब ये जो आपका ब्लैक कलर का रैपर है, हमारा कंटेंट इसके बाहर जा रहा है, मतलब ओवरफ्लो हो रहा है। तो हमने उसको क्या वैल्यू दी थी, ओवरफ्लो हिडन, मतलब ये ओवरफ्लो ओवरफ्लो आपने क्या करना है, हाइड करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आके अब मैं सेव करता हूँ और इसको रिफ्रेश करता हूँ, तो ये देखो, अब देखो अब सारी चीजें आ गई, मतलब पूरा ब्लैक के अंदर अब सारी चीजें आ रही हैं। आपके पास हेडर भी, नेविगेशन बार भी, स्लाइडर भी, सेक्शन भी और असाइड बार भी। लेकिन असाइड बार की आपके पास देखो विड्थ पूरी नहीं है, ठीक है। तो हम इसकी विड्थ सेट करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इसको दे देता हूँ, हम असाइड पे आ जाते हैं, ठीक है, और यहाँ पे इसको मैं देता हूँ for example three eighty P X, ठीक है। यहाँ पे इसको सेव करते हैं और रिजल्ट देखते हैं, ठीक है। देखो फिक्स हो गया, बिल्कुल सही है। देखो अब हमारे पास बिल्कुल यहाँ पे सही रिजल्ट आ रहा है। अच्छा, अब हमारे पास आखिरी चीज क्या रह गई, फूटर, ठीक है। तो यहाँ पे हम आते हैं, हम देते हैं अब फूटर, ठीक है। इसी को मैं कॉपी करता हूँ, सही है, और यहाँ पे इसका नाम मैं दे देता हूँ फूटर, ठीक है। अब फूटर का कलर हम चेंज कर लेते हैं, फॉर एग्जांपल इसका कलर मैं रख देता हूँ ब्राउन, ठीक है। और यहाँ पे इसकी हाइट भी अब कम होगी, सही है, फूटर की हाइट भी हम कम रखेंगे। फॉर एग्जांपल मैं इसकी हाइट कितनी दे रहा हूँ, सिक्सटी पी एक्स, और यहाँ पे विड्थ हम इसको कर देंगे इनहेरिट, सही है, क्योंकि विड्थ अब हमें पूरी चाहिए, सही है, यहाँ पे इनहेरिट। अच्छा, अभी मैं फ्लोट हटाता हूँ, ये मुझे लगाना पड़ेगा दोबारा फूटर में, लेकिन अभी जब मैं फ्लोट हटाता हूँ तो देखना क्या होगा। यहाँ पे आके मैं रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे आके देखो ये रहा हमारा फूटर, देख रहे हो, लेकिन ये किसके टॉप पे आ रहा है, सेक्शन और असाइड के। हमें तो ये बिल्कुल नीचे चाहिए ना, ठीक है। तो फ्लोट की प्रॉपर्टी हम यहाँ पे इसके साथ भी यूज करेंगे, फूटर के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, ठीक है, एंटर करता हूँ और फ्लोट हम इसको करवा देंगे लेफ्ट, ठीक है, ताकि लेफ्ट साइड पे क्या हो जाए, आपके पास सेक्शन और असाइड के नीचे फिक्स हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको सेव करता हूँ और यहाँ पे आपको रिजल्ट दिखाता हूँ।
ठीक है, ये देखो नीचे आओ, देखो अब नीचे फिक्स हो गया फुटर, ठीक है। अब देखो अगर मैं यहाँ पे जूम आउट करता हूँ, ठीक है, जूम आउट करता हूँ तो ये देखो ये आपका पूरा स्ट्रक्चर है, देख रहे हो, जिसमें क्या आ गया, हेडर आ गया, नेविगेशन बार, स्लाइडर, फिर सेक्शन, फिर साइड बार और इन दी एंड आपके पास क्या आ गया, फुटर, ठीक है। ये हमने क्या किया, एक स्ट्रक्चर बनाया। लेकिन अभी एक चीज नोट करो कि हमारे पास ये जो पूरा website है ये सेंटर में नहीं आ रही, ठीक है। हमारे पास इस पूरे डिव को, जो रैपर का डिव है, इसको सेंटर में लाने के दो तरीके हैं, ठीक है। एक तरीका तो ये है कि आपने जहाँ पे H T M L का कोड किया है, ठीक है, यहाँ पे आप क्या करो, इसको, इसका जो रैपर का डिव है उससे पहले आप टैग लगा लो यहाँ पे सेंटर का, ठीक है, और जहाँ पे रैपर का डिव क्लोज हो रहा है इसके बाद आके आप सेंटर के टैग को क्लोज कर दो। यहाँ पे सेव करोगे तो आपको ये बिल्कुल सेंटर में डिस्प्ले करवाएगा, ठीक है। एक तो ये तरीका है, वरना दूसरा तरीका ये है कि आप सी एस एस से अगर करना चाहते हो तो आप यहाँ style की फाइल में जाओ और यहाँ पे जो रैपर है उसके पास चले जाओ, ठीक है। और रैपर में आप एक प्रॉपर्टी यूज कर की थी हमने मार्जिन, इसको आप कर दो ऑटो, ठीक है। ऑटो करोगे तो क्या करेगा ये, राइट साइड से, लेफ्ट साइड से, टॉप से और बॉटम से ये खुद ही सेट कर देगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको सेव करूँ और यहाँ पे आके इसको हम रिफ्रेश करें, ठीक है, तो ये देखो अभी भी ये सेंटर में, मैंने सेंटर का टैग हटा दिया था लेकिन फिर भी ये कहाँ पे अभी सेंटर में, क्यों? क्योंकि हमने मार्जिन को ऑटो दे दिया, ठीक है। तो ये ऊपर से भी देखो, टॉप से भी इसने थोड़ा सा छोड़ा हुआ है स्पेस, और आपके पास यहाँ पे नीचे अगर आप जाओ तो नीचे से भी इसने थोड़ा सा स्पेस छोड़ा हुआ है, मतलब ये ऑटोमेटिकली उसने सेट किया, सही है। अच्छा, अब फॉर एग्जाम्पल हम इन डिव्स के अंदर मैसेजेस डिस्प्ले करवा लेते हैं, ठीक है, ताकि थोड़ा स्पेसिफाई हो जाए, ठीक है। मैं यहाँ पे आता हूँ, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं हेडर के अंदर एक मैसेज डिस्प्ले करवा लेता हूँ, this is a header, सही है। इसी तरह नेविगेशन बार में हम यहाँ पे इसको कह देते हैं this is a nav bar, सही है। और स्लाइडर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्लाइडर पोर्शन, ठीक है। और यहाँ पे सेक्शन में मैं लिख देता हूँ this is my main content, सही है। और यहाँ पे यहाँ पे हम इसको लिख देते हैं साइड बार, सही है, ये स्लाइड बार हो गया, ठीक है, साइड बार। और फुटर में हम यहाँ पे लिख देते हैं this is a footer area, सही है। फुटर एरिया में हम अक्सर क्या देते हैं, फॉर एग्जांपल हमारे पास जो कॉपीराइट्स वगैरह होते हैं ना, या website की किस ऑर्गेनाइजेशन ने बनाई है या उसका ओनर कौन है, ठीक है, तो वो हम कहाँ पे दे देते हैं चीजें, फुटर के एरिया के अंदर, ठीक है। अब देखो अगर मैं यहाँ पे इसको सेव करता हूँ और आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, ठीक है, तो देखो यहाँ पे हर डिव के अंदर आपके पास अब मैसेज शो हो रहा है कि भाई ये हेडर है, ठीक है, ये नेव बार है, ठीक है, ये आपका मेन कंटेंट है, ये साइड बार और इन दी एंड आपके पास फूटर है, ठीक है। अच्छा देखो, फॉर एग्जांपल हम इसको और स्पेसिफाई करने के लिए हम यहाँ पे इनको कलर्स भी देते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे सी एस एस फाइल में आ जाता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं इन सबको देता हूँ बैकग्राउंड कलर, सही है, ताकि ये हमारे पास पूरा स्पेसिफाई हो जाए कि सारे बॉक्सेस अलग अलग हैं, ठीक है। मैं बैकग्राउंड कलर यहाँ पे मैंने इसका बैकग्राउंड कलर क्या रखा था, रेड, ठीक है, तो मैं यहाँ पे भी इसको फॉर एग्जांपल रेड ही रख लेता हूँ, सही है। और फिर यहाँ पे हमारे पास ब्लू है, ठीक है, तो नेविगेशन बार का कलर भी मैं यहाँ पे दे देता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इसको देता हूँ स्काई ब्लू, ठीक है, थोड़ा लाइट हो जाएगा, ठीक है। फिर इसी तरह स्लाइडर है, स्लाइडर में हमने ऑरेंज दिया था तो इसका कलर भी हम रख लेते हैं फॉर एग्जांपल ऑरेंज, ठीक है। और फिर यहाँ पे आ जाएगा सेक्शन का एरिया, सेक्शन एरिया में हमने पर्पल रखा है तो यहाँ पे हम इसको बैकग्राउंड कलर दे देते हैं फॉर एग्जांपल पर्पल, सही है। और फिर इसके बाद साइड साइड बार का एरिया, यहाँ पे हम इसको बैकग्राउंड कलर सेट कर देते हैं पिंक, सही है। और फिर इसके बाद सबसे लास्ट में हमारे पास है फुटर, इसमें हमने क्या दिया था बैकग्राउंड कलर ब्राउन, तो यहाँ पे मैं इसका बैकग्राउंड कलर थोड़ा सा लाइट सेट कर देते हैं, ठीक है, ग्रे सेट कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे आके इसको सेव करता हूँ और यहाँ पे आके रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। ये देखो, अब अगर मैं इसको जूम आउट करूँ तो ये देखो, ये देख रहे हो, अब ये हमारा पूरा स्ट्रक्चर website का तैयार कर लिया हमने। अब हम इसके अंदर ये हेडर का टैग है, इसके अंदर हम अपनी हिसाब से कंटेंट डाल सकते हैं। यहाँ पे नेविगेशन बार में हमारे पास नेव बार आ जाएगी, यहाँ पे हमारे पास स्लाइडर आ जाएगा, ठीक है। लेफ्ट साइड पे जो मेन कंटेंट है, ठीक है, और यहाँ पे ये साइड बार, ठीक है। देखो हम यहाँ पे सेक्शन को राइट साइड पे भी लेके जा सकते थे और यहाँ पे ये जो साइड बार है इसको लेफ्ट साइड पे भी ला सकते थे, आपकी मर्जी है, ठीक है। फिर यहाँ पे इन दी एंड आपके पास क्या आ गया, फुटर के एरिया, ठीक है। तो ये क्या हुआ, हमने बेसिकली यहाँ पे इस पूरा हमारी website का स्ट्रक्चर अभी तैयार किया, इसके अंदर अभी हमने कंटेंट पुट नहीं किया, ठीक है। देखो सबसे पहला स्टेप आपके पास यही होता है, जब आप website का स्ट्रक्चर बना लोगे फिर उसके अंदर चीजें जो हम टैग्स वगैरह पढ़ चुके हैं ना, जो सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं पीछे, वो हम फिर इंक्लूड कर सकते हैं अपनी website के अंदर। लेकिन एक प्रॉपर तरीका होगा कि भाई हमने स्ट्रक्चर बनाया है, फिर उसके अंदर उसके हिसाब से हमने डेटा इनपुट किया। क्लियर है?